हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। दोस्तों, आंखें बहुत ही नाजुक और सेंसिटिव होती है। इसके साथ अगर थोड़ी सी भी परेशानी हो तो तुरंत लक्षण दिखाई देने लगते हैं। आंखें आना या पिंक आई या eye flu आंखों से जुड़ी एक ऐसी ही common problem है जिसे medical language में कंजंक्टिवाइटिस कहते हैं। यह एक्यूट और क्रॉनिक दोनों ही रूपों में हो सकती है और दो सप्ताह में यह अपने आप ठीक भी हो जाती है। लेकिन कई लोगों में कंजंक्टिवाइटिस के कारण गंभीर लक्षण दिखाई देते हैं जिसमें immediate treatment की जरूरत होती है। दोस्तों, वैसे तो यह problem किसी को भी हो सकती है, लेकिन hot and humid environment में इसके होने का रिस्क अधिक हो जाता है। तो आइए आज के इस वीडियो में हम आंखों के इस बीमारी के कारण, इसके लक्षण और ट्रीटमेंट के बारे में डिटेल में जानते हैं। दोस्तों, हमारी आंखों में एक ट्रांसपेरेंट पतली झिल्ली यानी कि कंजंक्टिवा होती है जो हमारी पलकों के अंदरूनी और आंखों की स्क्लेरा यानी कि सफेद भाग को कवर करती है। अगर इसी कंजंक्टिवा में सूजन आ जाए या इन्फेक्शन हो जाए तो इसे कंजंक्टिवाइटिस या आंख आना कहते हैं। जब कंजंक्टिवा की छोटी-छोटी ब्लड वेसल सूज जाती है तब ये अधिक स्पष्ट रूप से दिखाई देने लगती है और आंखों का सफेद भाग लाल या गुलाबी दिखने लगता है, इसलिए इसे पिंक आई भी कहा जाता है। दोस्तों, कंजंक्टिवाइटिस की problem आंखों में बैक्टीरिया या वायरस के इन्फेक्शन या एलर्जिक रिएक्शन के कारण हो सकती है। वहीं छोटे बच्चों में टीयर डक्ट के पूरी तरह खुला ना होने से भी अक्सर पिंक आई की समस्या हो जाती है। दोस्तों, आंखों की ये बीमारी एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में आसानी से फैल सकता है। हालांकि कुछ ही दिनों में यह problem अपने आप ठीक भी हो जाती है, फिर भी कुछ प्रकार के कंजंक्टिवाइटिस के ट्रीटमेंट में डॉक्टर से संपर्क करने की जरूरत पड़ती है। दोस्तों, कंजंक्टिवाइटिस जनरली तीन टाइप की होती है। वायरल कंजंक्टिवाइटिस, इस प्रकार का conjunctivitis adenovirus, herpes simplex virus या वैरिसेला जोस्टर वायरस के कारण होता है। लक्षणों में बुखार और दर्द जैसे सामान्य फ्लू जैसे लक्षणों के साथ साथ आंखों का लाल हो जाना, जलन और पानी आना शामिल है। वायरल कंजंक्टिवाइटिस अक्सर एक आंख में होता है और कुछ दिनों में दूसरी आंख में भी फैल जाता है। बैक्टीरियल कंजंक्टिवाइटिस, यह infection Staphylococcus aureus, Streptococcus pneumonia या हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा जैसे बैक्टीरिया के कारण होता है। इसके लक्षणों में आंखों का लाल हो जाना, जलन और पानी निकलना शामिल है, जो पीले या हरे रंग का हो सकता है। इन्फेक्टेड पर्सन की आंखों से निकलने वाला डिस्चार्ज के डायरेक्ट या इनडायरेक्ट कांटेक्ट में आने के द्वारा यह फैल सकता है। यह इन्फेक्शन एक या दोनों आंखों में हो सकता है। इस इन्फेक्शन का इलाज करने के लिए आप एंटीबायोटिक आई ड्रॉप या मलहम का इस्तेमाल कर सकते हैं। एलर्जिक कंजंक्टिवाइटिस, इस प्रकार का कंजंक्टिवाइटिस आसपास की चीज़ों से फैलता है, जैसे कि पोलेन, पालतू जानवरों के रूसी, धूल या फंगस से होने वाली एलर्जी के कारण होता है। इसके लक्षणों में आंखों में खुजली और लाल होकर पानी निकलना, साथ ही पलकें सूज जाना और काफी ज्यादा आंसू निकलना शामिल है। आमतौर पर सूजन और खुजली को कम करने के लिए आई ड्रॉप का इस्तेमाल कर सकते हैं।
दोस्तों, कंजंक्टिवाइटिस के कुछ कॉमन सिम्टम हैं, जैसे कि आंखों के सफेद भाग का पिंक या रेड हो जाना, कंजंक्टिवा में सूजन होना, आंखों से पानी आना, आंखों में खुजली या आंखों में कुछ चला जाना और आंखों में किरकिरापन महसूस होना। इसके अलावा आंखों में कीचड़ जमा हो जाना और लाइट से परेशानी होना। दोस्तों, eye flu सिर्फ इन्फेक्टेड व्यक्ति के क्लोज कांटेक्ट जैसे कि पर्सनल चीज़ों को शेयर करने, हाइजीन का ध्यान न रखने, आंखों के अच्छे से सफाई न रखने या कंटामिनेटेड सरफेस को छूने के बाद उसी हाथ से आंखों को छूने से होता है। बिना क्लोज कांटेक्ट के यह इन्फेक्शन नहीं होता। दोस्तों, यह एक कॉमन मिसकंसेप्शन है कि किसी की आंखों में देखने से eye flu फैल सकता है। जब तक आप डायरेक्ट या इनडायरेक्ट रूप से आंखों से निकलने वाले डिस्चार्ज के कांटेक्ट में नहीं आते हैं, तब तक इस इन्फेक्शन का रिस्क नहीं होता है। दोस्तों, कंजंक्टिवाइटिस को फैलने से रोकने के लिए साफ सफाई रखना सबसे जरूरी है। इसके अलावा भी कई बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे कि अपनी आंखों को अपने हाथों से ना छुएं, जब भी जरूरी हो अपने हाथों को धोएं, अपनी निजी चीज़ों जैसे कि तौलिया, तकिया या आई कॉस्मेटिक को किसी से शेयर ना करें, अपने रुमाल, तकिए के कवर, तौलिए जैसी चीज़ों को रोज धोएं। दोस्तों, इसके हल्के मामलों में अक्सर ट्रीटमेंट की जरूरत नहीं होती है। यह कंजंक्टिवाइटिस के डिफरेंट टाइप्स के आधार पर लगभग दो सप्ताह के अंदर अपने आप ठीक हो जाता है। वैसे अलग-अलग प्रकार के कंजंक्टिवाइटिस होने पर इलाज भी अलग-अलग तरीके से किया जाता है, जैसे कि बैक्टीरियल कंजंक्टिवाइटिस होने पर डॉक्टर एंटीबायोटिक आई ड्रॉप या मलहम लिख सकता है। वायरल कंजंक्टिवाइटिस होने पर डॉक्टर कोई खास ट्रीटमेंट नहीं देता, क्योंकि वायरस पर एंटीबायोटिक दवाओं का असर नहीं होता है। इसके अलावा डॉक्टर सिम्टम्स से रिलीफ के लिए पेशेंट को आई ड्रॉप और कोल्ड कंप्रेस का इस्तेमाल करने की सलाह दे सकता है। वायरल कंजंक्टिवाइटिस के सीवियर केस में डॉक्टर असुविधा को कम करने के लिए ट्रॉपिकल स्टेरॉइड ड्रॉप्स लिख सकता है। वहीं एलर्जिक कंजंक्टिवाइटिस के हल्के मामलों में आर्टिफिशियल टीयर आई ड्रॉप और कोल्ड कंप्रेस इस समस्या से राहत प्रदान कर सकता है। सीवियर केस में doctor antihistamine, non steroidal anti inflammatory medicine या ट्रॉपिकल स्टेरॉइड आई ड्रॉप जैसी दवाई लिख सकते हैं। दोस्तों, यदि ट्रीटमेंट के दो से तीन दिन के बाद या बिना ट्रीटमेंट के एक सप्ताह के बाद भी कंजंक्टिवाइटिस में कोई सुधार नहीं होता है तो व्यक्ति को अपने ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट से संपर्क करना चाहिए। इसके अलावा अगर किसी व्यक्ति के पलकों और आंखों के आसपास बढ़ी हुई रेडनेस, सूजन, टेंडरनेस और बुखार दिखाई देता हो तो उसे अपने डॉक्टर से संपर्क करना चाहिए। ये सिम्टम्स इंडिकेट कर सकते हैं कि इन्फेक्शन कंजंक्टिवा से आगे फैल रहा है और इसके लिए अधिक ट्रीटमेंट की जरूरत होगी। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी और यह नॉलेज आपको समझ में भी आ गई होगी। दोस्तों, इस वीडियो को जरूर शेयर करें और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो के अपडेट के लिए बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें।